जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, एक तरफ जहां पे defence minister Rajnath Singh Russia के दौरे पे है और रशिया के साथ एस फोर हंड्रेड को लेके जल्द से जल्द डिलीवरी का बातचीत हो रहा है, वहीं पे बड़ा खबर खुल के आगे आ रहा है कि भारत और Rafale एयरक्राफ्ट या किसी अन्य एयरक्राफ्ट की तरफ नहीं बढ़ेगा, बल्कि चाइना को टक्कर देने के लिए भारत अमेरिका से स्टेल्थ फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदेगा। दोस्तों, ये खबर हाल ही में मीडिया में खुलासा भी किया गया, जबकि यूरेशियन टाइम्स के रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका द्वारा भी इस रास्ते को और क्लियर करने के लिए हाल ही में अपने एक्सपोर्ट पॉलिसी को भी तब्दील किया गया है, ताकि आसानी से अमेरिका भारत को F-35 जैसे एडवांस तरीन फाइटर एयरक्राफ्टों को बेच पाए। दोस्तों, बीते कुछ महीनों से ही चर्चा हो रहा था कि भारत F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीद सकता है, जबकि अमेरिका में भी इन बातों को लेकर बहुत सारा ऐसा खुलासा किया गया था, जिससे हमें ये पता लगा था कि अमेरिका भी भारत को F-35 जैसे एडवांस तरीन फाइटर एयरक्राफ्टों को बेचने के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टेड है। खास करके जब अमेरिकी सांसद द्वारा fifth generation fighter aircraft Bharat को बेचने के लिए एक बिल को लेके अमेरिकी कांग्रेस के सामने पेश किया गया था, तभी ये अंदाजा लगाया गया था कि जरूर दोनों देशों के बीच में ऐसे किसी डील को लेके शायद चर्चा हो रहा है। पर air chief marshal R K S Bhadauria द्वारा जब बताया गया कि इंडिया एएमसीए के तरफ आगे बढ़ेगा और किसी देश से फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट को नहीं खरीदेगा और ना ही किसी देश के साथ jointly fifth generation fighter aircraft को बनाएगा, तब ये रिपोर्टों के ऊपर थोड़ा आशंका आने लगा था। लेकिन चाइना के साथ टेंशन बढ़ने के दरमियान जिस तरीके से अमेरिका द्वारा भारत को समर्थन किया जा रहा है और जिस तरीके से भारत को हथियारों का जरूरत महसूस हो रहा है और भारत हथियार खरीदने के लिए इमरजेंसी बेसिस पे खरीदारी भी कर रहा है, उससे हमें यह भी लगने लगा था कि एयर पावर को मजबूत करने के लिए भारत शायद कुछ एडवांस तरीन फाइटर एयरक्राफ्टों के तरफ आगे बढ़े। दोस्तों, यूरेशियन टाइम्स के रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के Senior Advisor Jared Kushner द्वारा बताया गया है कि अमेरिका और UAE के बीच में F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को लेकर टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर चर्चा हो रहा है, ताकि अमेरिका F-35 जैसे एडवांस तरीन फाइटर एयरक्राफ्ट UAE को बेच पाए। जबकि UAE के बाद अमेरिका का नेक्स्ट टारगेट है इंडिया, और इंडिया को फाइटर एयरक्राफ्ट बेचने के लिए अमेरिका पहले से ही प्रयास कर रहा है। दोस्तों, इस दरमियान इंडिया और चाइना के बीच का झड़प अमेरिका के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकता है, क्योंकि इस समय इंडिया चाइना के खिलाफ अपने मजबूती को और मजबूत करने के लिए भरपूर तरीके से प्रयास कर रहा है और F-35 India के लिए एक बेहतरीन ऑप्शन बन सकता है। दोस्तों, Rafale एयरक्राफ्टों के डील को फाइनलाइज करने से पहले भी लॉकहीड मार्टिन द्वारा भारत को F-35 fighter aircraft बेचने का प्रयास किया गया था, जबकि mmrca टेंडर में जहां पे ये फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं था, वहीं पे लॉकहीड मार्टिन की तरफ से उस समय F-16 का एडवांस वर्जन mmrca के तहत भारत को ऑफर किया गया था। हाल ही में ये भी अंदाजा लगाया जा रहा है कि पहले बैच का Rafale आने के बाद शायद भारत और Rafale एयरक्राफ्टों के लिए फ्रांस के साथ बातचीत कर सकता है, लेकिन इस मौके का फायदा उठा के अमेरिका प्रयास कर रहा है कि भारत किसी भी तरीके से Additional Rafale की तरफ ना जाके F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदे। दोस्तों, इवन F-35 को लेके चाइना का जो डर है वो भी भारत को F-35 की तरफ आकर्षित कर सकता है, जबकि चाइना द्वारा हाल ही में F-35 जैसे अमेरिकी स्टेल्थ फाइटर और स्टेल्थ बॉम्बरों को डिटेक्ट करने में जो विफलता मिला है वो भी भारत को F-35 की तरफ आकर्षित कर रहा है। दोस्तों, खाली भारत नहीं बल्कि चाइना का लगभग हर एक दुश्मन देश को अमेरिका द्वारा F-35 जैसे एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट सप्लाई किया जा रहा है, जिनमें जापान, साउथ कोरिया तो पहले ही शामिल था और अब आसियान के कुछ देशों के अलावा ताइवान जैसे देशों को भी अमेरिका F-35 सप्लाई करने के लिए प्रयास कर रहा है। इस दरमियान अगर भारत द्वारा भी F-35 को हासिल किया जाता है तो आप समझ सकते होंगे कि चाइना के खिलाफ कोऑर्डिनेशन कितना मजबूत होगा और किस तरीके से ज्वाइंटली अलग अलग ऑपरेशन में इन देशों के फाइटर एयरक्राफ्टों को इन्वॉल्व कराने के साथ साथ चाइना के खिलाफ ज्वाइंट ऑपरेशन में भी कितना ज्यादा सफलताएं मिल सकता है। दोस्तों, भारत वैसे भी MMRCA के लिए 114 फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदने के लिए आगे बढ़ रहा है और भारत को अमेरिका की तरफ से इस दरमियान अगर F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों का ऑफर किया जाता है तो ये दोनों देशों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी के अलावा कुछ और नहीं हो सकता। अमेरिका के कुछ सख्त नियमों के वजह से अब तक अमेरिका अपने 5th जनरेशन के एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट नेटो के देश और अपने कुछ करीबी एलाई के अलावा किसी और को नहीं बेच पा रहा था, जबकि इन नियमों को थोड़ा हल्का करके UAE को बेचने का जो इरादा रखा जा रहा है वो भारत के लिए भी F-35 का दरवाजा खोल देगा। दोस्तों, F-35 के हाल ही के कारनामा और F-35 को S-300 के रडार द्वारा डिटेक्ट ना किए जाने का जो घटना हुआ है वो भी भारत को F-35 के तरफ आकर्षित कर रहा है, क्योंकि चाइना के पास भी लगभग इसी तरीके का रडार है और चाइना इसी तरीके का रडार का इस्तेमाल करके ही दुश्मन देशों के फाइटर एयरक्राफ्टों को डिटेक्ट करने का प्रयास कर रहा है। और अगर भारत के पास F-35 आता है तो आप समझ सकते होंगे कि किस तरीके से चाइना के एयर डिफेंस सिस्टमों को चकमा देते हुए भारत चाइना के अंदर घुस के हवाई कारनामा को अंजाम दे पाएगा और दूसरे तरफ चाइना के पास यह भी समर्थ नहीं होगा कि चाइना इसे डिटेक्ट कर पाए। दोस्तों, आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि AMCA fighter aircraft Indian air force में 2029 तक इंट्रोड्यूस करने का इरादा रखा जा रहा है, जबकि 2029 और 2020 के बीच के जो 9 साल के गैप है इसे भी पूरा करने के लिए indian air force प्रयास चला रहा है। चाइना के तरफ से अपने J-20 एयरक्राफ्टों का डिप्लॉयमेंट इंडिया के बॉर्डर के नजदीक करने के बाद भारत को ये 9 साल के गैप को पूरा करने के लिए भी तेज गति से आगे बढ़ना चाहिए और इस दरमियान भारत के पास सिर्फ दो ही ऑप्शन हो सकता है, जिनमें से एक है FGFA के लिए आगे बढ़ना जो अब तक तैयार नहीं है, जबकि दूसरा सबसे बेहतरीन ऑप्शन F-35 है जो ऑलरेडी तैयार है और अमेरिका भारत को बेचने के लिए भी प्रस्तुति ले रहा है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।